हेलो फ्रेंड्स, जय माता दी। कैसे हैं आप सब? आए मैया के नवरात्रे और नवरात्र की तैयारियां हम सभी शुरू कर चुके हैं। नवरात्र के पहले अपने अपने घरों को साफ सुथरा कर जो भी लक्ष्मी कारक चीज़ें हैं उनको अपने घर पे स्थान देने की होड़ में जुट गए हैं। इस बार कोरोना की वजह से बाहर जाकर के नवरात्र नहीं मनेंगे, इसलिए घर में ही सभी लोगों को सच्चे दिल से माँ की प्रार्थना करनी है, माँ का आवाहन करना है। और भगवान श्री राम ने भी देवी शक्ति की आराधना करके ही दुष्ट राक्षस रावण का वध किया था और समाज को ये संदेश दिया था कि बुराई पर हमेशा अच्छाई की जीत होती है। नवरात्र का पर्व यानी देवी शक्ति माँ दुर्गा की उपासना का उत्सव है और नवरात्र के नौ दिनों में देवी शक्ति के हम नौ अलग-अलग रूपों की पूजा और आराधना करते हैं। एक वर्ष में पांच बार नवरात्रे आते हैं, चैत, आषाढ़, अश्विन, पौष और माघ नवरात्रे। और इनमें जो चैत्र और अश्विन माह के नवरात्रे होते हैं, इनमें भी अश्विन नवरात्र यानी शारदीय नवरात्र ही मुख्य माना गया है। इसके अलावा आषाढ़ माह, पौष माह और माघ माह की नवरात्रियां गुप्त होती है। शारदीय नवरात्र अश्विन माह के शुक्ल पक्ष की प्रतिपदा से नौमी तिथि तक मनाई जाती है और नवरात्र के दौरान कई शक्तिपीठ जो भी हैं उन सभी पर मेला लगता है। इसके अलावा मंदिरों में जागरण, माँ दुर्गा के विभिन्न स्वरूपों की झांकियां बनाना आदि की जाती है। घरों में कलश स्थापना होती है, दुर्गा सप्तशती का पाठ शुरू होता है और अलग-अलग उद्देश्यों से उनकी प्राप्ति के लिए माँ नौ दिनों माँ देवी के अलग-अलग स्वरूपों की आराधना की जाती है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि आर्थिक तंगी, विशेषकर इस कोरोना काल में जो आर्थिक तंगी आई है, इससे जूझ रहे हैं अगर आप भी, तो रात्र के दिन आपको ये विशेष पूजा करना चाहिए, मंत्र का जप करना चाहिए, इससे लाभ की लाभ की प्राप्ति होती है। यदि माँ लक्ष्मी को प्रसन्न करने के आप उपाय अपना लेते हैं तो पैसे संबंधी समस्या दूर हो जाती है और देवी आराधना का पर्व ऐसे भी इस बार बहुत सारे विशेष संयोगों में आया है। बुध आदित्य योग है, सर्वार्थ सिद्धि जैसे खास योग हैं, शक्ति साधना के लिए और भी महत्वपूर्ण बना रहे हैं। देवी भक्तों को माता की आराधना और सिद्धि के लिए अवसर मिलने वाले हैं। नवमी हो, दशमी हो, एक ही दिन होगी और सुबह देवी आराधना करना है, शाम को रावण दहन करना है। माँ की आराधना का विशेष अवसर है। इस बार शारदीय नवरात्र 2020 में 17 अक्टूबर से शुरू होकर के 25 अक्टूबर तक पूर्ण होने वाले हैं। तीन रवि योग, बुध आदित्य योग, सर्वार्थ सिद्धि योग रहने वाला है और सिद्धियां प्राप्ति के लिए विशेष अवसर मिलने वाला है। घट स्थापना शनिवार के दिन तुला राशि का चंद्रमा, चित्रा नक्षत्र, विषकुंभ योग और करण किस्तुन रहेगा। एक साल में जो चार नवरात्र आते हैं ये उजागर नवरात्र है और इसमें आप माँ दुर्गा की प्रतिमा स्थापित करके जो भी मनोकामना पूर्ति के लिए उपाय करते हैं उसका प्रत्यक्ष रूप से आपको फल मिलता है।
इस बार सूर्य लाभेश होकर तुला लग्न में बुध के साथ होने से शुभ फल देने वाला इस बार नवरात्र में ग्रहों की ऐसी स्थिति है कि जो भी पूजा करेंगे, अनुष्ठान करेंगे, सिद्धियां करेंगे, वो तुला लग्न में बुधादित्य योग यानी कि सूर्य और बुध एक साथ विराजित होने से जो योग बन रहे हैं, ये आपको लाभ की प्राप्ति कराएंगे। मकर राशि में शनिदेव, सिंह राशि में शुक्र, वृश्चिक राशि में केतु, धनु राशि में गुरु, वृषभ राशि में राहु और मीन राशि में मंगल विराजित है और किसी भी परेशानी से निजात पाने के लिए यह अत्यंत ही शुभ समय है। इस दौरान देवी माँ साधक की श्रद्धा से की गई क्षण मात्र की पूजा से भी प्रसन्न हो जाती हैं, मनचाहा वरदान देते हैं। खासकर अगर धन संबंधी परेशानियां हों तो माँ लक्ष्मी को प्रसन्न करने के लिए उनका प्रतीक माने जाने वाली लक्ष्मी कौड़ियां इस बार आपको ज़रूर पूजन करना है। ध्यान रखें, ये कौड़ियाँ संपूर्ण होनी चाहिए, छेद वाली नहीं होनी चाहिए, पीली होनी चाहिए। सफ़ेद कौड़ियों को पीला नहीं करना है और किसी भी कौड़ी को ऐसे ही चुन करके आपको नहीं लेना चाहिए। अगर आपके जीवन में आर्थिक संबंधी समस्याएं हैं तो आपको ये पीली कौड़ियों का प्रयोग करना चाहिए। इस बार आपको पीली कौड़ियों पर बैठकर लक्ष्मी माँ के मंत्रों का जप करना चाहिए। इससे ज़बरदस्त लाभ मिलता है, क्योंकि ऐसे भी माना जाता है कि समुद्र मंथन से चौदह प्रकार के रत्नों की प्राप्ति हुई थी और उनमें से ही एक पंचजन्य शंख था जो कि कौड़ी के रूप में है। बता दूं आपको, प्रारंभ काल में कौड़ी का प्रयोग मुद्रा के रूप में हुआ था। हालांकि धीरे-धीरे मुद्रा का स्वरूप बदलता रहा। कुछ समय बाद इसका प्रयोग चौसर, चौपड़ आदि खेलों में बतौर पासे के किया जाने लगा। माँ लक्ष्मी का स्वरूप होने जाने वाली कौड़ियाँ को तंत्र विद्या में भी विशेष महत्व दिया गया है। और अगर तमाम प्रयासों के बाद भी आपके घर में धन नहीं रुकता है, तमाम मेहनत के बाद आपको लाभ मिलते मिलते रह जाता है, तो आपको प्रयोग करना चाहिए पीली कौड़ियों का। आमतौर पर कहावत क्या कहती है, दो कौड़ी का आदमी यानी कि कम हैसियत वाला आदमी, दो कौड़ी की हैसियत हो जाना यानी बर्बाद हो जाना, दूर की कौड़ी लाना या अच्छा सुझाव देना, कौड़ियों के मोल यानी कि कम वैल्यू में चीज़ को खरीदना। ये शब्द कौड़ी हमारे जीवन में बहुत गहरे रूप से जुड़ा है और कहीं इसे लोग, कहीं पर इसे पिरोकर लहंगे चुन्नी में, आभूषण में पहनती है स्त्रियाँ, तो कहीं इसकी पूजा की जाती है। लेकिन महालक्ष्मी माता के साथ इसका बहुत गहरा कनेक्शन होता है, क्योंकि समुद्र मंथन के दौरान उनके भाई के रूप में ये बाहर निकला था। साधक नवरात्र में इन चमत्कारी कौड़ियों को यूज़ करके अपना दिन फेर सकते हैं। ज्योतिष हो, तंत्र हो, पौराणिक शास्त्र हो, सभी में तो कौड़ियों का, ये चमत्कारी कौड़ियों का वर्णन किया गया है। इन्हें धन संबंधित विशेष रूप से माना जाता है। महालक्ष्मी माता की विशेष कृपा होती है जिस घर में ये होता है और धन से बरकत होती है। इन्हीं वस्तुओं में से सबसे विशिष्ट वस्तु लक्ष्मी माँ की प्रिय लक्ष्मी कौड़ी है और जिसके घर में भी ये अभिमंत्रित करके रखा होता है वो धीरे-धीरे कब राजा हो जाता है पता भी नहीं चलता।
आपको सिर्फ नवरात्र में किसी भी दिन माँ दुर्गा के लक्ष्मी स्वरूप को प्रणाम करके पीले रंग की ये कौड़ियाँ पीले रंग के वस्त्र में अभिमंत्रित करके आपको रखनी है। सवा लाख जप से अभिमंत्रित होनी चाहिए और पूरी पीली होनी चाहिए, एनर्जाइज की हुई होनी चाहिए, तभी ये कौड़ियाँ लक्ष्मी रूप स्वरूप में आपके घर पे विराजमान होती है। इसलिए इसे आप किसी लोकल ज्योतिष से अभिमंत्रित करके या ब्रह्मचारी पंडित जी द्वारा ब्रह्मचर्य का पालन करते हुए इकतालीस दिन में या इसे स्वयं सिद्ध कीजिए और लास्ट दिन इसे तिजोरी में या जहाँ भी आप पैसे रखते हो, घर हो, दुकान हो, गल्ला हो, कोई फैक्ट्री हो, पर्स हो, वहाँ पर आपको इसको रखना चाहिए। साथ ही साथ माता लक्ष्मी से प्रार्थना करनी चाहिए कि वो आपके जीवन में धन समृद्धि की बरकत करे, आय में वृद्धि करे, व्यवसाय में लाभ कराए। और अगर आपके जीवन में आपको बार-बार आर्थिक नुकसान झेलना पड़ता है तो हरे रंग के कपड़े में पीले रंग की यह अभिमंत्रित लक्ष्मी कौड़ियाँ एनर्जाइज्ड हो, ध्यान रखें ग्यारह कौड़ियाँ रख करके लक्ष्मी कौड़ियाँ घर की उत्तर दिशा में आपको छिपा देना है। ध्यान रखें वाइट कौड़ियाँ नहीं लेनी है और येलो कौड़ियाँ आप इस प्रकार से छुपाते हैं तो भगवान कुबेर अत्यंत ही प्रसन्न होते हैं। उनकी कृपा से घर परिवार में कभी भी धन की कमी नहीं होती। लेकिन ध्यान रखें ये कौड़ियाँ किसी को दिखाकर या बताकर नहीं रखनी है। अद्भुत फल देने वाली है, चमत्कारी है ये और ना केवल धन समृद्धि लाती है बल्कि हमारे घर से नकारात्मक ऊर्जा को भी दूर करती है। किसी ने अगर घर में कुछ कर दिया हो, लगता है किसी ने बांध दिया हो, नकारात्मकता बहुत हो गई, बैठे-बैठे लोग लड़ पड़ते हैं, किसी का भाग्य काम नहीं करता, हर जगह दुर्भाग्य, कालापन इस प्रकार से आपके घर में फैल चुका है, अंधकार सा हो गया है, तो घर के मुख्य द्वार पर लाल रंग के कपड़े में ग्यारह पीली सिद्ध कौड़ियाँ आपको बांध करके टांग देनी है। ऐसा करने से घर में जिसे मोबाइल टावर से नेटवर्क को अट्रैक्ट करता है, उसी प्रकार ये घर के मुख्य दरवाजे पे अगर बांध देते हैं तो माता लक्ष्मी को अट्रैक्ट करता है। धन वैभव तो आता ही है, साथ ही बुरी नज़र से भी बचाव करता है। इसके साथ अगर अफोर्ड भी कर सकें आप तो गोमती चक्र भी एक आता है, वो भी माता लक्ष्मी का ही प्रतीक माना जाता है, उसे भी सिद्ध करके नौ गोमती चक्र भी आपको इसके साथ बांधना चाहिए। अगर नहीं ऑब्टेन कर सकते गोमती चक्र तो सिर्फ पीली कौड़ियाँ बांधें और ये नकारात्मकता को दूर करने का सार्थक और सबसे सार्थक और बेजोड़ उपाय माना जाता है। चाहे तो आप पीले रंग की कौड़ी आप इसे ताबीज के रूप में भी पहन सकते हैं, इससे भी नेगेटिव ऊर्जा आपको छू भी नहीं सकती। अगर आपने कर्ज लिया है और तमाम कोशिशों के बावजूद आप कर्ज नहीं लौटा पा रहे तो एक काले रंग की काले रंग की कौड़ी इस्तेमाल करनी चाहिए। सवा लाख जप के द्वारा आप सिद्ध करवा लीजिए कर्ज मुक्ति मंत्र से और काली कौड़ी ले लीजिए और उसके साथ एक गोमती चक्र लेकर के इन दोनों को पीले रंग के किसी कपड़े में आपको बांध लेना है। इसके बाद उसे धूप दिखाकर माँ लक्ष्मी की पूजा करें और फिर ताबीज की तरह इसे गले में बांध करके रखें। कहा जाता है कि ऐसा करने से कर्ज से मुक्ति मिलती है और अचानक ही धन लाभ के योग भी बनते हैं।
लक्ष्मी कौड़ी को सोने की चेन में डालकर पेंडेंट की तरह भी आप पहन सकते हैं। इससे भी पूरी दुनिया को सम्मोहित करने की शक्ति आपके अंदर प्राप्त होती है और कहा जाता है कि ये वशीकरण मंत्र द्वारा सिद्ध होनी चाहिए सम्मोहन के लिए, और ऐसा व्यक्ति समाज का सर्वप्रतिष्ठित सर्वप्रतिष्ठित व्यक्ति बनता है। उसकी ख्याति चारों ओर दिन दुनी रात चौगुनी फैलती है। नवरात्र की अष्टमी तिथि के दिन किसी भी शुभ मुहूर्त में पूजा घर में 27 नक्षत्र को वश में करने के लिए आपको 27 कौड़ियाँ स्थापित करनी चाहिए। हर नक्षत्र की पूजा द्वारा ये सिद्ध होनी चाहिए और घर में लक्ष्मी का इससे वास होता है। नौकरी में सफलता हेतु नवरात्र में महालक्ष्मी पर चढ़ी तीन पीली कौड़ियों को गुलाबी रंग के धागे में पिरोकर आप कलाई पे बांध सकते हैं। जादू टोने से बचने के लिए सवा लाख बीज मंत्र से अभिमंत्रित करके आठ कौड़ियाँ काले धागे में पिरोकर धारण कर सकते हैं और कार्य सिद्धि या मनोकामना पूर्ति हेतु नवरात्र में अभिमंत्रित करके तीन कौड़ियाँ मौली में बांधकर बाजू में धारण कर सकते हैं। समय समय पर धागा बदलते रहें और घर में अगर आपको लगता है वास्तु दोष है तो सात लक्ष्मी कौड़ी और सात गोमती चक्र को सियार सिंगी की जड़ के साथ सिद्ध करके एक हरी पोटली बनाकर घर की नींव में आपको दबा देना चाहिए। इससे घर में रहने वाले लोगों पर कभी भी गरीबी का साया, किसी भूत प्रेत का, किसी किया धरे का, किसी भी प्रकार की नेगेटिविटी का साया नहीं पड़ता है। घर साक्षात कुबेर का भंडार बन जाता है। और अगर आपका बना बनाया ऑलरेडी मकान है तो उत्तर दिशा में कोई गमला या कच्ची मिट्टी रख करके आप इसे दबा सकते हैं। ये भी अद्भुत होता है और घर में ज़बरदस्त बरकत लेकर के आता है। दोस्तों, ये उपाय कौड़ियों का आप कभी भी कर सकते हैं। नौ दिन नवरात्र में कीजिए और इसके बाद भी अगर नवरात्र में आपको अभिमंत्रित कौड़ियाँ मिलती है तो नवरात्र के सर्वश्रेष्ठ है ये। नवरात्र के बाद किसी भी बुधवार या शुक्रवार के दिन इसे आप मनोकामना अनुसार स्थापित करें। आप देखेंगे जब मिल जाए आपको ये कौड़ियाँ तो आपको ओम श्रीम ह्रीम ह्रीम एम वज्र वैरोचन्य श्रीम ह्रीम ह्रीम फट स्वाहा इस मंत्र का आपको तीन माला का जप पाँच दिन तक लगातार करना है और फिर आप इसे स्थापित कर दें। किसी भी दिन कीजिए। प्रतिपदा का दिन है पहला दिन, यानी कि 17 अक्टूबर से शुरू हो रहा है शनिवार के दिन माँ शैलपुत्री की इस दिन पूजा करनी है। पीले रंग के वस्त्र से इनका पूजन करें, आप भी पीला धारण करें। और देवी दुर्गा के नौ रूपों में प्रथम स्वरूप आता है माँ शैलपुत्री, चंद्रमा को दर्शाती है। इसकी पूजा से चंद्रमा संबंधित दोष समाप्त होते हैं। द्वितीय दिन आपको माँ ब्रह्मचारिणी की पूजा करनी है। 18 अक्टूबर को देवी ब्रह्मचारिणी मंगल ग्रह को नियंत्रित करती है और मंगल के बुरे प्रभाव को कम करती है। इस दिन हरे वस्त्र से आप उनका पूजन करें, हरे रंग आप भी धारण करें। और तृतीय दिन माँ चंद्रघंटा की पूजा का विधान आएगा। 19 अक्टूबर को करना है ये। शुक्र ग्रह को, यानी आपके जीवन में लग्जरीज को नियंत्रित करती है ये माँ। शुक्र ग्रह के बुरे प्रभाव अगर आपके जीवन में लग्जरीज नहीं मिलते हैं आपको तो उसका ये प्रभाव कम करती है। भूरे रंग का प्रयोग करें इनकी पूजा में।
चौथे दिन माँ कुष्मांडा की पूजा का विधान आता है। सूर्य का मार्गदर्शन करने वाली माँ है, सूर्य के कुप्रभावों से बचाती है। यश हो, मान सम्मान हो, इनकी प्राप्ति के लिए आपको कूष्मांडा देवी की पूजा नारंगी रंग से करनी चाहिए। आप खुद भी नारंगी वस्त्र धारण करें, नारंगी रंग की चीज़ें माँ को चढ़ाएं। मंगलवार के दिन 20 अक्टूबर को कूष्मांडा पूजा का विधान है। नवरात्र के पांचवें दिन यानी कि <clears throat> बुधवार 21 अक्टूबर बुधवार के दिन माँ स्कंद माता की पूजा का विधान आएगा। माँ बुध ग्रह को नियंत्रित करती है, यानी हमारे करियर, हमारे सक्सेस को नियंत्रित करती है और बुध ग्रह के बुरे प्रभाव कम होते हैं। सफ़ेद रंग की चीज़ों से इनका पूजन करना चाहिए। नवरात्र के छठे दिन माँ कात्यायनी की पूजा का विधान आता है। विवाह की देवी, प्रेम की देवी और बृहस्पति ग्रह को नियंत्रित करने वाली देवी है। बृहस्पति के बुरे प्रभाव, अगर शादी विवाह में देर हो रही है, लड़का नहीं मिल रहा, लड़की नहीं मिल रही है अच्छी, तो इनका आपको आ, आ, पूजन करना चाहिए। इनकी पूजा में लाल रंग का आप इस्तेमाल कीजिए ज़्यादा से ज़्यादा। सप्तमी के दिन माँ काल रात्रि महाकाली की पूजा का विधान है। शनि ग्रह को नियंत्रित करने वाली देवी हैं, शनि के बुरे प्रभाव को कम करती। जिनकी भी साढ़े साती चल रही है उन सभी को कालरात्रि की पूजा 23 अक्टूबर शुक्रवार के दिन ज़रूर करनी चाहिए। पूरे 9 दिन कीजिए माँ के मंत्रों का जप और नीला रंग आप इस्तेमाल करें। नीले फूल चढ़ाएं, नीले रंग के वस्त्र चढ़ाएं, माँ को नीले रंग का भोग लगाएं। नवरात्र के आठवें दिन महागौरी माँ की पूजा का विधान आता है। राहु ग्रह को नियंत्रित करने वाली देवी है, दिमाग को नियंत्रित करने वाली देवी है। राहु के बुरे प्रभाव को कम करती है। गुलाबी रंग से माँ महागौरी की पूजा का विधान आता है और 24 अक्टूबर शनिवार के दिन ये पूजन का दिन रहने वाला है। नौमी भी इसी तिथि को आ जाएगी, लेकिन हम नौमी तिथि प्रेफर करेंगे माँ सिद्धिदात्री के लिए 25 अक्टूबर को। और रविवार का दिन है, इस दिन आप बैंगनी रंग के वस्त्र धारण करें, बैंगनी बैंगनी रंग से माँ का श्रृंगार करें। विजयदशमी भी इसी दिन है, सुबह माँ दुर्गा की पूजा करें, शाम को रावण दहन होगा और माँ की पूजा से केतु के बुरे प्रभाव कम होते हैं। तो दोस्तों बहुत ही खूबसूरत समय आ रहा है। जो लोग भी व्रत का पालन करेंगे, दशमी तिथि यानी 26 अक्टूबर को सोमवार के दिन कीजिए दुर्गा विसर्जन, इसी दिन होगा। और अत्यंत ही दुर्लभ इस बार ये नवरात्र आ रहे हैं, इसका पूरा पूरा इस्तेमाल कीजिए। आगे और भी बताऊंगी आपको मंत्रों के जब कौन सी देवी के कौन से मंत्र हैं। दुर्लभ प्रकार की पीली कौड़ियों के बारे में आज मैंने आपको बताया। लक्ष्मी कौड़ियाँ जो समुद्र की तलहटी में लाखों करोड़ों सफ़ेद कौड़ियों के बीच में एक या दो असली पैदा होती है और तंत्र शास्त्र में इन लक्ष्मी कौड़ियों को बहुत महत्वपूर्ण माना गया है। धन को चुंबक की तरह अपनी ओर खींचती है। थोड़ा मुश्किल होता है मिलना, लेकिन जिसको मिल जाता है सिद्ध की हुई कौड़ियाँ, वह कुबेर के समान धनपति हो जाता है। लक्ष्मी कौड़ियों को ध्यान रखें, प्रयोग करने के पहले उसे सिद्ध करना ज़रूरी है, क्योंकि बिना सिद्ध के आप कहेंगे कि माँ हमारे पास तो है लेकिन वो प्रभाव नहीं दिखाता।
ऐसा नहीं होता है, आपको पहले उसे सिद्ध करना चाहिए। तंत्रोक्त मंत्रों से किसी भी तांत्रिक रात्रि में इकतालीस रात्रि लक्ष्मी के तंत्र मंत्रों से आपको सिद्ध करना चाहिए। फिर दशांश हवन होता है, फिर प्रयोग किया जाता है और फिर इन सिद्ध लक्ष्मी कौड़ियों को लाल रेशमी वस्त्र में बांध करके उत्तर दिशा में रखी तिजोरी में या फिर अपने पूजा स्थल पे विराजमान करने से मनुष्य धनवान बनता है। आप चाहें तो ग्यारह हज़ार आठ श्री सूक्त के पाठ से भी इसे सिद्ध कर सकते हैं। ध्यान रखें, नियम बहुत होते हैं, ब्रह्मचर्य का पालन ज़रूर करना होता है, हर चीज़ में सात्विकता ज़रूरी होती है, उपवास ज़रूरी होता है। इस तरह से इसीलिए बेहतर होता है किसी तांत्रिक द्वारा इसे सिद्ध कराएं या किसी ऐसे ज्योतिष से इसे सिद्ध कराएं जिनके पास ब्रह्मचर्य वाला आदमी हो। और जब ये मिल जाए तो इन पर केसर का तिलक लगाएं और लाल कपड़े की थैली में बांधकर घर की उत्तरी दीवार पर आप इसे लटका सकते हैं। इससे भी धन की आवक बढ़ती है और कुछ ही वर्षों में मनुष्य गरीब से करोड़पति हो जाता है। दोस्तों, जिसके पास ये सिद्ध लक्ष्मी कौड़ियाँ होती है वह अखंड साम्राज्यपति होता है, उसके पास धन की कोई कमी नहीं होती और जिसके हाथ भी ये अभिमंत्रित पीली कौड़ियाँ लग जाती है वह अतुलनीय संपत्ति हासिल कर लेता है। तो इस बार आप भी नवरात्र से पहले इसे घर लेकर के आएँ और जब ये प्राप्त हो जाए तो जो मैंने मंत्र आपको बताया है उस मंत्र से इसे आपको जप ज़रूर करना चाहिए। ओम श्रीम ह्रीम ह्रीम एम वज्र वैरोचन्यै श्रीम ह्रीम ह्रीम फट स्वाहा। इस मंत्र की तीन माला का जप पाँच दिनों तक आपको रोज करना है या फिर नौ दिन अगर आपको मिलते हैं तो नौ दिन तक रोज एक एक माला का आप जप कीजिए और फिर देखिए कैसे अद्भुत रूप से आपके जीवन में सकारात्मकता आती है। तो कर लीजिए उपाय और अपने फ्रेंड्स, फैमिली, मम्मी पापा, भाई बहन, बच्चे, जो लोग भी इतने दिन तक कर्ज से परेशान थे या किसी भी तरह से धन की आवक से परेशान थे या बुरी नज़र से या किसी किसी भी किए धरे से परेशान थे, उन सभी से इन वीडियोस को ज़रूर शेयर करें दोस्तों और फिर देखिए कैसा कमाल आपकी ज़िंदगी में होता है। आपके शरद नवरात्र की समस्त परिवार को, बृजनारी परिवार को, आपके आपके परिवार को हार्दिक शुभकामनाएं और आशा करती हूँ कि देवी माँ की कृपा आप सभी पर सदैव बनी रहे, आपके जीवन में खुशहाली आए, आपके सभी कष्ट कटे और दिन दुनी रात चौगुनी आप उन्नति करें। इसी कामना के साथ आज के लिए इतना ही। खिलखिलाते रहें, मुस्कुराते रहें, सब्सक्राइब करके रखें ताकि आने वाले वीडियो से आप और मैं कनेक्टेड रह सकें। Love you all friends, take care. जय माता दी, बम बम भोलेनाथ की।